इन्होंने आज मुझे CBI बुलाया है, थोड़ी देर में घर से निकलूंगा, पूरी मानदारी और सच्चाई से इनके सभी सवालों के जवाब देंगे, जब कुछ गलत किया ही नहीं तो फिर छुपाना क्या, ये लोग बहुत ताकतवर हैं, किसी को भी जेल भीज सकते हैं, क केजरिवाल को गिरफ्तार करेंगे, केजरिवाल को गिरफ्तार करेंगे, शायद बीजेपी ने CBI को आदेश भी दे दिया है, कि केजरिवाल को गिरफ्तार करना है, अब बीजेपी ने अगर आदेश दिया है, तो CBI की क्या मजाल है, फिर तो CBI गिरफ्तार करेगी, इन्हे बहुत एहंकार हो गया है, सत्ता का हंकार, पावर का नशार, किसी को कुछ नहीं समझते, जिसको मर्जी धमकी देते रहते हैं, जजों को, मीडिया वालों को, पत्रकारों को, नेताओं को, व्यपारियों को, द्योगपतियों को, सब को धमकी देते फिरते हैं, हमारी बात मानो नहीं तो जेल में डाल देंगे, सब को जेल की धंकी देते हैं, मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूं, अपनी भारत मां से बे इंतहा महबत करता हूं, जान दे सकता हूं अपने मुल्क के लिए, मैं दस साल पहले राजनीती में आया, पहले सोचता था, मेरा मुल्क इतन पिछड़ा क्यों है? मेरे लोग इतने गरीब क्यों है? लोग अनपड क्यों है? आजादी के 75 साल भी मेरे युवा बेरोजगार क्यों है? क्यों? क्यों? अब पता चला कि ऐसा क्यों है? क्योंकि हमारे नेताओं को जनता की परवाई नहीं हैं. हमारे नेताओं को बस 24 घंटे गंदी राजनीती करनी है हमारे ने तो बस 24 घंटे जेल में भेजने की धमकी देते रहते हैं इसको जेल में भेज देंगे उसको नहीं छोड़ेंगे उसको नहीं छोड़ेंगे यो लोग धमकी दे रहे हैं कि केजरीवाल को जेल में भेज देंगे भेज दो जरूर भेजो इस की संतुष्टी जरूर हो जाएगी आठ सालर में दिली के सारे स्कूल ठीक कर दिये गोऊ के इतीस साल बढ़र्मे आपने गुजरात का एक-एक भी स्कूल ठीक नहीं किया एक भी स्कूल जब आपको गुजरात में एक स्कूल में जाके फोटो खिचवाने थी तो उसके लिए भी आपको पूरे गुजरात में एक भी स्कूल नहीं मिला आपको टेंट में एक नकली क्लास बनाके फोटो खिचवाने पड़ी आठ साल में मैंने दिल्ली में धेरो मोहला क्लिनिक खोल दिये अस्पताल बना दिये सबका इलाज मुफ्त कर दिया शांदार इलाज कर दिया पंदरा साल में मध्यपरदेश में आप से क्यों नहीं हुआ आठ साल में मैंने दिल्ली में पावर कट खतम कर दिये 24 घंटे बिजली कर दी बिजली मुफ्त कर दी तीस साल में आपसे गुजरात में क्यों नहीं हुआ क्यों क्यों कि आपको करना ही नहीं है आपको देश से कोई लेना देना ही नहीं है आपकी बला से तो देश जाए भाड में बस आपकी सत्ता बनी रहे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन सकता था आप जैसे नेताओं और पार्टियों ने अभी तक नहीं होने दिया अपने भ्रष्टाचार और अपनी पैसे और सक्ता की हवस की वज़े से पर अब भारत रुकेगा नहीं दिल्ली के बाद पूरा देश खड़ा हो गया है एक-एक भारत खड़ा हो गया है अब भारत बेचैन है भारत को आगे बढ़ना है बहुत तेजी से आप जैसे राष्ट्र विरोधी लोग चाहे अब जो मर्जी कर लें लेकिन अब भारत रुकेगा नहीं भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना मेरी जिन्दगी का मिशन है अब ये एक-एक भारते का मिशन बन गया है देश के लिए मेरी जान भी हाजिर है मैं शुगर का मरीज हूँ एक-एक दिन में 50-50 यूनिट से ज्यादा इंसुनिन लेता हूँ इतनी शुगर होने के बावजूद ब्रश्टाचार के खिलाफ एक बार मैंने 10 दिन का और एक बार 15 दिन का अंशन किया था उस वक्त सभी डॉक्टरों ने कहा कि इतनी शुगर वाला मरीज भूखा रहेगा तो किसी हालत में जिन्दा नहीं बचेगा लेकिन मैं 15 दिन भूखे रहने के बावजूद जिन्दा बच गया किसी के चमतकार से कम नहीं है भग्वान मेरे साथ है आप क्यों तो केज़ुवाल भ्रश्टा चारी है मैं पहले इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोडो रुपए कमा लेता उस नौकरी को लात मार के कई वर्शों तक मैं दिल्ली की जुग्गी बस्तियों में ने काम किया है तब तो हम राजनीती में भी नहीं आये थे दूर दूर तक सीम बनने की कोई उमीद ही नहीं थी वो जुग्या ही मेरा घर होती थी प्रधान मंत्री जी अगर केजरीवाल भ्रश्ट है तो दुनिया का कोई आदमी मानदार नहीं है केजरीवाल देश के लिए जीता है और देश के लिए मरेगा आप मुझे सौ बार सीबिया एडी बुलाओगे तो मैं सौ बार जाओँगा आप हम भारत के लोगों को परिशान कर सकते हैं पर अब आप भारत को रोक नहीं पाओगे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन के रहेगा जैहिंद